वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते वर्ल न्यूस देखरें सारी दरशकांदा स्वागताय मेहा गुरिंदा सिंग खबरान दे शुरुवात कर लेंदे या हैरलाइन्स देना विश्य पदरुते पारत होया शर्मसार चारखान दे वीचीक स्पैनिश और तनाल होया गैंग रेप कटना दे दो दिन बाद भी तिन मुल्जम फरार आर्थिक संकर दे विचकार श्यावाश शरीफ ने दुजी वारसंबाडी देश दी वागडो राश्रपती आरिफ अलवी ने चुकाई सौँ गाजा दे वीचे जंग बंदी दा प्रस्ताव फेल हमास ने इसराइली केदियां दी नहीं दिती सुची गालबाद आखरी दोर मुल्जम फरार तेवन खबरा विस्थार देना चार मुल्जमा नो ही गिर्फतार किता है पलिस ने एक ब्यान दे वीच किया है के चार लोका नो गिर्फतार किता गया है अधे बाकियां दी पार जारी है विदेशी औरते नार समुहे का बलतकार दी इस कटना ने चार खंड दे पुलिस पर शासन अते कनून परबंदनों सवालां दे केरे विच लेंदा है जिक्र जोग है कि चार खंड विच औरतां दे खिलाफ हिंसा दिया कटनामा लगातार वदरियाने चार खंड पुलिस दी वेबसाइट दे मुताबक सुबह विच हर दिन ओस्तन चार तो वद औरतां दे नार बलतकार दियाने पिछले नौ साल दे दुरान चार खंड विच बलतकार दियाने कुल 13,533 कटनामा दर्ज कितिया गईयाने उनको रोका गया, रोक के उन लोगे प्टाया गया कि हम लोग के साथ घटना हुए लगा ईनलोग के साथ कुछ घटना हुए मारपीड जैसे चुकि स्पैनिस इंगलिस बोल रहुत है तो पूर आधिकारी लोग को समझ में नहीं आया तो लोगों कुछ घटना हुआ बोलको होस्पीटल ले गए उसी करम में होस्पीटल में उनलोगे त्वारा पताएगा डक्टर साथ को कि उनलोगे साथ से जो है उनके साल लज्जा भंग की गई है तो उसके बाद हम लोगों को रात में ही सुचना दिया गया करीब एक ड़ ब भी देशी नागरिक आ रहे हैं या जार हैं लगातार गस्ती होती रहती है इसी करम में सुचना मिला तो सुचना का सत्यापन के लिए फिर पूरे टीम के साथ मैस्वयम और पुलिस उपातिक्षेक सदर और जर्मुंडी सब के साथ गया और त्वरित वहाँ पर लोग से बा एसी भासा बोल रहे थे इस तरह कि उनकी अवाज जो हम लोग समझ में ने पाए कि लोकल है या कुछ उनको को अईडिया नहीं था भासा के बारे में इसी बीच में हुलिया और कुछ हम लोग को हलका अपना सुराग लगा जिसके अधार पर हम लोगों ने कुछ लोगों को डिटेन किया है उसमें उन लोगों ने अपनी सनलिपता स्विकार की है और एक लगके ने अपने अन्य सहयोग्यों को जो इस अपराद में सामिल थे उनका अभी नाम बताया है और उसके लिए हम लोग ने विशेश छापा मारी दल का गठन किया है इसका मोनेटरिंग मेरे दौरा किया जा रहा है साथी साथ डिए जी सर के दोरा भी लगतार इस पर निगानी रखी जा रही है और हम लोग प्रोफेशनल बेज्ञानिक तरीके से एफेशल के टीम और सीडी के टीम का भी हम लोग सहयोग ले रहे हैं और जल्दी जल्द जो बाकी सेस बचे जो अपर करेंगे और इसे घटना में जो भी शामिल हैं उनको सजा दिलाई पी एमल एन दे परदान शहवा शरीफ ने आज पाकिस्तान दे चौवी में परदान मंतरी बजो सौन चुकी है साल दोजर बाई तो बाद उनना ने दूजी वार देज़ी वाल ग्रो संबाली है रास्टर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे संजे अमीदवार शहवा शरीफ नो तिन सो चती मेंबरी सदन दे वीच दो सो एक वोटा मिलियां ज़तके जेल दे वीच बांद साबका परदान मंतरी इमरान खान दी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इनसाफ दे उमीदवार उमर अयूब खान नो बन में वोटा मिलियां नतीजे अलान कर दे हुए नैशनल असेंबली दे स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने शहवाज नो पाकिस्तान दा चौवी मां परदान मंतरी नुक्त किता है और कुरान पाकिस्तान की जुमला मुक्तजियात वा तालिमात पर एमान रखता हूँ कि मैं खलूस नियत से पाकिस्तान का हामी और वफदार रहूँगा कि बहस्यत वजीर आजम पाकिस्तान के बहस्यत वजीर आजम पाकिस्तान मैं अपने फराइज और कारहाई मंसबी इमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफदारी के साथ और वफदारी के साथ इसलामी जमुरिया पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मताबग और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुदारी सालमियत इस्तेकाम यगजहती और खुशाली के खातर अंजाम दूँगा के मैं इसलामी नजरिया को बरकरार रखने के लिए कोशा रहूंगा जो क्याम पाकिस्तान की बुनियाद है के मैं अपने जाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर असर अंदाज नहीं होने दूँगा के मैं इसलामी जमुरिया पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूँगा और उसका तहफज और दफा करूँगा और ये के मैं और ये के मैं हर हालत में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ और रहायत और बिला रखबत और इनाद कानून के मताबख अनसाफ करूँगा और ये कि मैं किसी शक्स को बिलावास्ता या बिलवास्ता या बिलवास्ता किसी ऐसे मामले की ना इतला दूँगा ना इसे जाहिर करूँगा ना इसे जाहिर करूँगा नहीं बनाया जंदा ओजदा विरोद करनगी कि शाबाश शरीफ इस हाउस का मेंबर हो नहीं सकता क्योंकि वो फॉर्म सिंतालीस के जरीए जाली तोर पे इस हाउस में आया है और आज जो शाबाश शरीफ ने तकरीर भी की उससे साफ जाहिर होता है कि उसके पास कोई इमेजिनेशन नहीं है कोई प्लैन मुलक को चलाने के लिए नहीं है और मैंने अपने फ्लोर अफ ता हाउस पे अपनी तकरीर पे इस चीज़ का जिकर किया कि शाबाश शरीफ की तकरीर लगता है कि किसी रिटायर होने वाले सेक्शन आफसर साब ने लिखी होगी और वो भी कोई आज से 25 साल प्लैले जो मनसूबे थे वो उन्होंने निकाल के वहां पे रख दिये शाबाश शरीफ की हाईलाइट स्पीच की ये थी कि हम लोग ट्यूब विल का सोचेंगे कि हम लोग किसानों को किस तरह ट्यूब विल देंगे तरीके कार देना किस तरह उसको अमली जामा पेनाना वो उनके पास नहीं था उसकी वज़ा कि इनके पास मुल्क चलाने का तरीके कार या मनसूबा है ही नहीं ये चोर मारका दोम हकूमत एक बार फिर बनने जा रही है PDM2 حکومت ہے इनका एक ही मोटो है एक ही नारा है चोरी करो ते फुटो उसके लावा ये गाम कर ही नहीं सकते मुल्ट पे कर्जा शाबाश शरीफ पे बकॉल 80 ट्रिलियन रूपीज तक पहुंच किया है हमारे फॉरन एक्चेंज रिजर्वस तेजी से गिर रहे है 78 औरब डॉलर पे है और अगले डेट दो महिने में तकरीबन एक अरब से ज्यादा के हमारे बॉंट पेमेंट्स आ रही है हमारे कारुबार का बेड़ा गरग हो चुका है 84 फीसद हमारा प्राइवेट सेक्टर का होजम कम हो चुका है हमारी जो चलती ही मेशत थी 6 परसेंट ग्रोथ रेट से जो मेशत बाड़ रही थी रेल पेल थी पैसों की कारुबार बाड़ रहा था इंडस्री चल रही थी मुनाजमते आ रही थी वो सब के सब बंद होके और मन्फी ग्रोथ रह पे जीडी पी खत्म हुआ यानि के मैश्यत का हुजम सुकर गया मलेशिया दे परदान मंतरी अनवर इबराहिम इस समय और शेलिया दे दोरे उते ने अज मैलबों दे विच उना ने अस्टेलिया दे परदान मंतरी अन्थनी अलबानीज देना मुलाकत के थी दोहां आगुआ ने मीटिंग तो बाद संजे तोरू ते एक प्रेस कॉंफरेंस नो समोदन किता पतर कारा देना गलबत कर देयां एंथनी अलबानीज ने किया है के मिलेशिया आस्टेलिया दा परमुक के तनी पाईवाल है इस मोगे उना आस्टेलियन अते मिलेशियन टेकनोलजी कंपनिया विचकार सिहोग नो उत्शाहित करन वास्ते एक नमे समझोते दावी ऐलान किता है Today Prime Minister Anwar and I agreed to deepen partnerships between our universities and other vocational training institutions through a new Memorandum of Understanding on Higher Education I'm also pleased to announce today our new Memorandum of Understanding on Youth and Sport which will provide great opportunities for the next generation of Australian and Malaysian young sports people to train and develop side by side As two of the region's democracies I am proud that Australia is supporting Prime Minister Anwar's institutional reform agenda through the Australia-Malaysia Institutional Strengthening Program This is already working to strengthen government transparency and integrity Our extensive defence cooperation underpinned by our membership of the five power defence arrangements and the Malaysia-Australia Joint Defence Program was high on today's agenda We also announced an MOU on the Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty to enable data sharing and capacity building in nuclear non-proliferation between our two countries The Prime Minister and I also discussed our joint commitment to better manage cyber threats Going forwards Australia and Malaysia will be able to engage in more comprehensive information sharing and cyber skills development and we will work closely together on immigration and border issues I'm delighted Prime Minister Anwar will join ASEAN leaders and myself at the special summit for the 50th anniversary of Australia-ASEAN dialogue relations in Melbourne here this week Australia's security and prosperity are intertwined with those of South East Asia This is why deepening Australia's partnerships in South East Asia remains high on the government's agenda If Australia and Malaysia work more closely together building on our long history of cooperation and trust for one another We can shape the kind of region that we both seek And the friendship between our two countries will only reach new heights Israila at Hamaaz विचारे पिशले प्छले पञचा मेनिया तो जंक चल रही है इस दुरान के हाजार है इस दुरान के हजारे लिवाजारी इस तो एक वार फिर जंक लिगे तो आए तो तो ज़ारी रहाई हो सक दिया है इसराइल अते हमास विचकार पैदा होया एह विवाद हजारां लोकां दी जान लैंड तो बाद भी नहीं सुरजिया इसराइल ने 130 कैदियां दी रियाई दे बदले रमजान दे महीन दुरान गाजा विचे 6 हफ़तें दी जंग बंदी ले सेहमती दी ती सी अते हमास दा वफद अन्तम दौर दी गालवातली एदवानों मिसर दी राजता नी काहरा पहुंचिया सी अमरिका ने भी इस परस्तावनों उत्षाज जनक दस्यासी अते उमीद जदाई सी के गाजा विच लड़ाई जल्दी ही रुख सकती है इजराईली फॉज दी स्मिख्या रिपोर्ट दे विच हाली दे विच रफाद अंदर 118 लोकां दी मौत दा मामला सामने आया इजराईली फॉज दे ब्यान दे विच केहा गया है के गल्द फेहमी कारन होई गोली बारी विच कुछ लोग मारे गे सान पर इस तो बाद मची पागदार विच ज्यादातर लोग कांदी मौत होई है You see, our war is not against the people of Gaza. Our war is against Hamas. It is Hamas who started this war on October 7th. It is Hamas that had caused immense suffering to civilians on both sides of the border. The IDF has concluded an initial review of the unfortunate incident where Gazan civilians were trampled to death and injured as they charged to the aid convoy. Our initial review has confirmed that no strike was carried out by the IDF towards the aid convoy. The majority of Palestinians were killed or injured as a result of the stampede. From the information we gathered, from the commanders and forces on the ground, our initial review has indicated that following the warning shots fired to disperse the stampede and after our forces had started retreating, several looters approached our forces and posed an immediate threat to them. According to the initial review, the soldiers responded towards several individuals. As a professional military committed to international law, we are committed to examining our operations thoroughly. We have opened an inquiry to examine the incident further, which will help us reduce the risk of such a tragic incident from occurring again during one of our humanitarian operations. The incident will be examined in the fact-finding and assessment mechanism, an independent, professional and expert body. For the sake of transparency, we will share updates as our examination develops, hopefully in the coming days. I want to make something clear. Our war is against Hamas, not against the people of Gaza. This is why we are facilitating aid, creating humanitarian corridors, establishing unilateral humanitarian pauses, and exercising caution in our use of force. The impact of Israel is causingmalic attacks, which is of 14-1 and has remained on the ground. In the video, the war is starting to mention the force of ukrain, in the war. I will have taken place for the entire war and the war. The war is of 18, which will have been attacked by the 2014 forces and the war. Our war was against Hamas. The war was against Hamas. The war was against Hamas. The war is against Hamas, and the war is against Hamas. The war is against Hamas. The war is against Hamas. कवैत वलोपे जी गई सी स्योंकत राश्टन ने इस हमले दी निंद्या कार्णिया इसनों चिंता जनक दस्या है ताजा इसराइली हवाई हमले वीच रफा इलाके दे वीच एक ही परिवार दे 14 लोकां दे मारे जान दी भी ख़वर है इसराइल ने खान यूनिस अते गाजा शेहरों ते बंबारी किती है कारवाई दे वीच खान यूनिस दे वीच हमास दे ती लडाके मारे गएने बीर रपोर्ट पारती विद्यार्थियां दा कैनेडा जान परतीरु जान करदा जारे है हाली दे समय दे वीच हर साल वादे तो बाद दो जार बाई दे मुकावले दो जार तेई दे वीच कैनेडियन उच सिख्या संसामा दे वीच शामल होन लेग पारतियां वलो स्टड़ी परमट दियां अरजियां विच पंदरां फिस दी तो वाद दी गिरावट आई है गिरावट दी इस स्थिती दे लेई रहाइश दी समरथा दे नाज दो पकी तना ने एंपुमिका निवाई है इमिग्रेशन रफ्यूजिज अते स्टेजिजन शिप कैनेडा दे अंक्रियां दे अनुसा दो हजार तेई दे लेई अधियां परमट अर्जियां पिछले साल तिन लाख तरहेट हजाद चार सो चरासी तो काटके तिन लाख सात हजार चेसो तिन रह चुकी है जो के एक वड़ा रिकॉर्ड सी स्टिजन शिप लैन दे लिए अपलाई करन वर्यां दे गिंटी काटके च्याड़ी परसेंट रह गई है जिस सबंदी माहरा मुला अपने विचार सांजे किते गेने मैं समय दें कि बड़ा इंपॉर्टेंट एसपेक्ट है गा जिननों के बड़ा सीजिएसली लेना चाहिए है किसे भी कंट्री वास्ते बड़ा मैटर कर दा है कि उते दा की ट्रेंड है गा या क्योंके सिटिजन्शिप लेन देनाल ऐसना है कि कंट्री नू फरक पहनदा है किसे भी कंट्री दा इंट्रेस्ट पता चल दा है कि लोग किना इंट्रेस्ट ले रहे ने और उस तों हिलावा पॉलिटीशन वास्ते बड़ा माइने रख दा है कि अल्टीमेटली वोट बैंक थां सिटिजन्श दा ही है गया है ना के पियार लोग अंदा और अगर सिटिजन्शिप लेन वाली लोग कट जानगे ते वोट बैंक भी कट जाएगा और बाकी हो और सारे बहुत सारे फैक्टर्स हैगे ने अगर ट्रेंड देख्या जावे एक जमाना हुंदा सी लोग वेट कर दे रहने सी के मैं सिटिजन्शिप ले इलिजिबल होँआ ते इमिरेट ली अप्लाई करां ते इंडिजन्श फैक्टर्स हैगे ने केस्टो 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 करदा है पर जिड़े जनराइज आप कर दी ये देखो ऐसना हुंदा है कि कोई भी जदों तसी सिटिजन्शिप दूसरी कंट्री दी लेंदे और ताहीं लेंदे ओ जदों तनों उदा बड़ा एक एडवांटेज नदर आदा है हुन की हुए है कि ओवर दी पीरिद ऑफ ताइम जिडियां ताइम देनाल बाकी कंट्रीज देवलोपमेंट्स हुनियां गही है ने इंडिया एक्जांपल लेलो फर एक्जांपल एक जमाना हुंदा सी जदों बड़ा ज्यादा गैप सिगा लिविंग स्टैंडर्स देवे एक चीज है, हाउसिंग दूसरी चीज है, डिसिप्लेन एंड लौ एंड और इस अनधर पॉइंट, एह सार्यां चीजां हुंदियां से किया है, जथे के लोग लोग हुंदे से किया है थे आनवास थे, उन आज दे दिन ते पिछले साल दा कुछ ट्रेंड है, मैं क्रिटिक से किया है, अगर तो से कह दे दिन दे उसानों फिजिकल हाम नहीं होया, तो पुलिस शायद बहुत सारे केंटे हुंदी भी नहीं, तो एक जमाना से किया कि लोग एक एग्जांपल्स कूट कर दे हुंदे से कि तो से पुलिस नों फोन करो, तो अड़े फोन रखन तो पहला पुलिस आजागी, सीटी ओफ सरी ने हेड क्राइम निती दे वीचे कुज सोदना करन्दा ऐलान किता, जिस तहद किसे भी तरहना परचार का दियां, किसे खिलाफ नफरत पर इशब दावली बोली जाली की नहीं जा साकती, हेड क्राइम परूद अवाज उठा रही लोग स इस बाइना पर इस अटागी, सीटींट फिलाफ जे आतागी, जिस एजए के लिए घंटी आगी, जिए जोगूदी एजिए क्योदी आगी, इस तहरा है, जोड़ी आगी नफरेता बिख तरहने के लिएक्सान ऑना पान लीए, जह अपनी जडी इंडिश चमुएटी आगी अगेंसिट वो करिमस, उनु रोक्क अजुड है ते अपना धनना डिबूक अप्टेट की ता जी उनने पुलीस रेनिंग जी उनने जड़े इनवेस्ट प्लीस होना जाद बेचिशत करना, कभी जादोनों कुल कंप्लेंट आओगी तो उनने इन्वेस्टिगेट किस तरीक के ना करने है ते उनना दी सोच्चन दी ते दूरन देशी की होनी चाहे दी It was pretty clear that the RCMP felt the language previously was not clear enough for them to be able to come out and charge people who were displaying messages of hate very frequently out here And so I'm hopeful that this will now give the police the teeth to be able to charge and convict इक पासे इनो थोननों अपने freedom of speech थोननों अपना अपना Canadian Charter of Rights and Freedom जे दीन एड़ा बड़ा अधिकार देता गया और सारे नालो most important right है ते दुझे पासे आपा इनो लोकां अगर विचारां दे परगट करन दे उपर आपना दे पबंदी लामा गे ता हो सकता उननों ता freedom of right है ओदे उपर impact भवे तो एड़ा balancing act है एक इना वदिया थे लेटर आउन दाउन दा रोड सिद्ध होगा ओधा ता टाइनी दस होगा पर right now it's a big challenge भी जे किसे दा बच्चा कहन दा जी मैं गे हैं जा कुकुडी कहन जी मैं लेस्पी न ते अबिसली गाल पंजाबी पेरेंट्स नू कई बारे गाल पाच दी नी उननों पसंद नी ता ओ ओधी सोच बदन लई उनों कहन दे है कवी तू अपनी कांसलिंग करवा तू अपनी थेरपी करवा है सो टूडो सरकार ने जडी ऐस्तना दी जडी तूसी अंडर कंपल्शन कुई थेरपी वगरा कुरान दी कहन दे उनों उनना ने इल्लीगल टेगलेर कीता है सो फिलाल देले ही वर्ल ने उस दो विचे नहीं तो मैंनों इजाज़त देओ वाहिगरुजी का खाल्सा वाहिगरुजी की फते